दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि Zerodha में इक्विटी और फ्यूचर एंड ऑप्शंस का P&L कैसे डाउनलोड करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको Zerodha के kite mobile app को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ इस अकाउंट के सेक्शन पर क्लिक करना है। यहाँ आपको P&L का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ ब्राउज़र सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, Zerodha के कंसोल का पेज ओपन हो चुका है। अब आपको यहाँ इस इक्विटी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर सेगमेंट्स में equity, future and options, currency, commodity, mutual funds, ये सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। आपको जिसका भी P&L download करना है उसे सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि मैं यहाँ इक्विटी को सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ इस डेट रेंज पर क्लिक करना है। आपको यहाँ जिस भी डेट का P&L download करना है उसे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ 2021-22 का फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करना चाहता हूँ। अब आपको यहाँ इस अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ इस नीले बॉक्स पर क्लिक करना है। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, मेरा इक्विटी का P&L statement शो हो रहा है। अब आपको यहाँ एक डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ डाउनलोड कर लेना है। अगर आपको यहाँ फ्यूचर एंड ऑप्शंस का P&L statement download करना है तो यहाँ आपको अगेन इक्विटी के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ सेगमेंट में आपको फ्यूचर एंड ऑप्शंस को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ डेट रेंज का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ डेट रेंज में आपको अगेन यहाँ डेट सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद यहाँ अप्लाई पर क्लिक करना है और यहाँ नीले बॉक्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ इस डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है और डाउनलोड पर क्लिक करना है। तो दोस्तों, ये P&L statement Excel file में डाउनलोड हो चुका है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कीजिए।